Mentally Strong कैसे बने? मांसिक रूप से मजबूत कैसे बने? हम दूसरों को तो बहुत प्यार से रख लेते हैं लेकिन जब बात आती है हमारे मांसिक रूप से मजबूत बनने की तो इसमें हम असफल हो जाते हैं यह ऐसे कई सारे लोग हैं जो की मांसिक रूप से मजबूत नहीं हो पाते हैं मांसिक रूप से mentally strong होने में वो असफल हो जाते हैं अधिकतर लोग शारिक रूप से तो बहुत मजबूत होते हैं लेकिन mentally मजबूत नहीं होते हैं मांसिक रूप से कमजोर इंसान कुछ भी नहीं कर सकता है और कई सारी परेशानियों को भी अपने अंदर ले लेता है उसे सबसे ज़ादा डर लगता है उसको कोई भी बुद्धु बना सकता है इसके साथ ही मांसिक रुप से कमजोर इंसान को भी बहुत परेशानिया होती है अगर आप भी मांसिक रुप से कमजोर हैं और मैंने जो बताया उसमसे आपको कुछ भी होता है तो इसको दूर करने के केवल तीन टीप्स है अगर आप मानसिक रूप से कमजोर हैं तो यहाँ पर मैं बताऊंगी आपको कि मजबूत कैसे बने mentally strong कैसे बने इस समय में हर किसी को मानसिक रूप से मजबूत होना ही चाहिए जो भी अपने मानसिक रूप से मजबूत नहीं कर पाता है अपने आपको वह ऐसा दिखता है जिसे दूसरे के बारे में सोच रहे हैं हमेशा दूसरे के बारे में ही सोचेंगे दूसरे शब्दों में इन्हें कहूं तो मांसिक रूप से जो मजबूत इंसान होते हैं वे बहुत सफल हो सकते हैं लेकिन बहुत से लोग mentally मजबूत नहीं होते हैं मैं आपको बता दूँ कि कोई भी मांसिक रूप से मजबूत बन सकता है बस उसे कुछ समय खुद को देना होगा मांसिक रूप से मजबूत होने के लिए सबसे पहले आप अपने दिमाग को समझे आप अपने दिमाग के काम करने के तरीके को समझे आपका दिमाग कब और क्या करने पर खुशी देता है खुशी महसूस करता है और कब आपका दिमाग पूरी तरीके से बोर हो जाता है आप दिमाग के काम को करने की जानकारी का पता लगाए और उसको अलग रूप से बढ़ाए उसके बाद उसमें समय समय पर बदलाव करते रहे जैसे अगर आपको गाने सुनते समय मज़ा आता है पर आपको पढ़ते समय मज़ा नहीं आता है तो आप पढ़ाई को गाने की तरव करें मेरे एक सर थे जो कि हर श्लोक को गा गा कर सुनाते थे तो संस्रित के जितने भी श्लोक होते थे हमें मूपर याद हो जाते थे क्योंकि वो उसको गाकर सुनाते थे और हम उसे गाना गाकर ही याद करते थे जब हमारा दिमाज कलपना सही कर रहा होता है तो हमारा दिमाज हमें खुशी देता है इसी तरह आप भी पड़ाई में भी कल्प ना करें कि आगे क्या कर सकते हैं सबसे पहले तो आप अपनी फीलिंग को कंट्रोल कीजिए Mentally Strong होने के लिए आप अपनी फीलिंग को कंट्रोल करें अक्सर ऐसा देखने को मिलता है कि बहुत से लोग अपनी feeling को control ही नहीं कर पाते हैं थोड़ी सी बात में खुश हो जाते हैं, थोड़ी सी बात में नाराज या गुसा हो जाते हैं ऐसा होना mentally strong ना होने की ही पहचान है आप अपनी feeling को control में रखें आप अपने feeling के अनुसार न रहें, बलकि आपकी feeling आपके अनुसार होनी चाहिए जैसे हम ज़्यादा mobile चलाना तो नहीं चाहतें, लेकिन पूरा अगदेन स्क्रॉल करते रहते हैं क्योंकि हमारी feeling हमसे ज़्यादा mobile यूज करवाती है अपनी सोच को control कीजिए feeling के साथ ही अपनी सोच को अपने control में करना बहुत ज़रूरी होता है जो इनसान अपनी सोच को अपने control में नहीं कर पाता है वो इनसान mentally मजबूत नहीं बन पाता है mentally मजबूत इनसान अपनी सोच को अपने control में रखता है जैसे जब आप कोई काम करते हैं तो आपके काम करते समय आपके दिमाग में अलग-अलग तरह के विचार आते हैं तो आपको उसे कंट्रोल और खत्म करना आना चाहिए तभी आप मांसिक रूप से मजबूत बन सकते हैं नई चीजों को करें नई चीजे और नया काम आपको चैलेंज करता है और आपको mentally strong बनाता है एक research के अनुसार नया काम करने से हम दिमागी रूप से काफी मजबूत होते हैं अगर आपको मांसिक रूप से मजबूत होना है तो आप कुछ भी नया चीज करते रहिए कुछ नया सीखते रहिए कुछ ना कुछ नया होने दीजिए मैं आपको यह बता दूँ कि आप अगर उस क्षेतर में कोई नया काम सीखते हैं और करते हैं तो उस क्षेतर आपका मुख्य क्षेतर हो जाएगा तो आपकी सफलता उसमें बढ़ जाएगी और कोई भी नया काम अगर आप करेंगे तो आप क्या करेंगे उसके लिए सोचेंगे, अलग-अलग तरह से सोचेंगे, अपने दिमाग में नए-नए विचार लाएंगे उससे क्या होगा कि आपके विचारों को आप कंट्रोल करेंगे कि कौन सा विचार आपको रखना है, कौन सा विचार आपको नहीं रखना है इस तरीके से केवल और केवल इन तीन तरीकों को अपना कर आप mentally strong बढ़ सकते हैं इन तीनों points पर ध्यान दीजिए और समझने की कोशिश कीजिए कि किस प्रकार हम हमारे विचारों को कंट्रोल कर सकते हैं किस प्रकार हम अमारी feelings को कंट्रोल कर सकते हैं और कैसे हम आगे बढ़ सकते हैं खुश रहिए, खुशिया बटिये